हेलो एवरिवन स्वागत आप सभी का आज के सेशन में आज हम राजस्तान के इतियास में आवल बावल की संदी के बारे में चर्चा करेंगे जो आपके एक्जाम पॉइंट ओफ यू से बहुत जादा मैत्रपूर रहने वाली हैं आवल बावल की संदी का बुईती 1452 में 1452 में आवल बावल की संदी हुई यह संदी मेवाड के राणा कुम्भा और मारवाड के राव जोद्धा के बीच हुई यह संदी मेवाड के राणा कुम्भा और मारवाड के राव जोद्धा के बीच हुई यह संदी सोजत पाली नामक इस्तान पर हुई थी इस संदी के तहट मेवाड और मारवाड की शीमा का निर्धारन हुआ जा तक आवला के पेड़ है वहां तक मेवाड और जा बबूल के पेड़ है वहां तक मारवाड होगा जा तक आवला के पेड़ है वहां के आवगा मेवाड और जा तक बबूल के पेड़ है वहां पर का आवगा मारवाड अंतत्य हंसा भाई के सयोग से राणा कुम्भा वैराव जोद्धा के बीच आवल बावल की संदी हुई आवल बावल की संदी किसकी सयोग से हुई अंसा भाई के सयोग से और किसकी के बीच हुई राणा कुम्भा व राव जोद्धा के बीच इस संदी के पथ्चात राव जोद्धा ने अपनी पुत्री स्रंगार देवी कह बाए खुम्भा के पुत्त रायमल के साथ करवाया पर्शन पर्शिद्ध आ ओल बावल की संदी किन किन दो राज्यों के बीच हुई पर्शिद आवल वावल की संदी किन किन दो राज्यों के बीच हुई उत्तर मेवाड और मारवाड मेवाड और मारवाड पर्शन आवल वावल की संदी किस किस के मद हुई आवल-वावल के संदि किनकिन के बद हुई मारणा कुमबा और राव जोद्धा के बीच आवल-वावल के संदि हुई पर्शन मारवार्षे मैत्री के दोरान राव जोधा की पुत्री का गवाग मारणा कुम्बा के पुत्र रायमल के साथ कर दिया गया राव जोधा की पुत्री का क्या नाम था सरंगार देवी पर्शन आवल भावल की संदी किसके सहयोग से हुई पर ऑल बावल किसंदिक इसके सहयोग से हुई अंसा भाई इसके सहयोग से हुई हनसा भाई नोट जहां तक आवला के पेड़ें महां तक मैवाड होगा ऎश्था Jyand Jyava